नमस्कार दोस्तों, IPL 2021 में आज का मुकाबला नमबर एक बनने का है आज की टॉप की लड़ाई में पॉइंट टेली में अगर बात की जाये तो बासाहत की लड़ाई कही जा सकती है दोबाई में आज है दबंगई की लड़ाई जिसमें आमने सामने होंगे धोनी और रिशपपन्त गुरू और चेला की लड़ाई में आज देखना होगा कि कौन अपनी टीम को आगे ले करके जा पाता है प्ले आप में जगा पकी कर चुकी दो टीमें पीली जर्शी वाली चेन्नाई सुपर किंग का मुकाबला दिल्ली केपिटल से खेला जाएगा डोनामेंट में फिलाल दोनो टीमें टॉप दो में हैं 12 मैचों के बाद दोनो टीमों के 18-18 अंख हैं लेकिन रन रेट के आधार पर धोनी के सुपर किंग का अस्थान पहला है जबकि रिसप पंथ की दिल्ली का अस्थान दूसरा है दोनों टीमे आज आमने सामने भीडने वाली हैं दोस्तों देखना ये होगा कि इन दोनों टीमों में कौन सी टीम आज नमबर एक बनती है। आज दोनों ही टीमों का मुकाबला बहुत ही बहुतरीन होने वाला है। और इन दोनों टीमों में कौन बेस्ट रहेगा ये देखने वाली बात होगी आप देख रहे हैं इस समय यूटूब चैनल हमिठी बलाग और दिल्ली केपिटल्स के लिए आज का मुकाबला टॉप पर पहुंचने का है इस लडाई में दोस्तों देखना ये होगा कि कौन सी ट पर किंग की ज्यादा रहेगी क्योंकि रन रेट के आधार पर अगर बात किया जाए तो चैन्नाई सुपर किंग का इस्थान ज्यादा अच्छा है ज्यादा अच्छे तरीके से जो है चैन्नाई सुपर किंग ने भीजे हांसिल की है तो दोस्तों ज्यादा जो संभावना हो वो दिल्ली की नहीं बलकि चन्नाई सुपर किंग की होगी आज जीतने की खेर आप क्या कहते हैं इस पर अपनी प्रत्क्रिया जरूर दीजिएगा और दोस्तों मैं मिलता हूँ आप लोगों के साथ में मैज का हाइलाइट ले करके इस वीडियो में आप लोगों के लिए इतन चाहूंगा अगर दोनों टीमों की ताकत की बात की जाए तो कागज पर लिखता दिख रहा है वैसा ही ऑन फिल्ल्ड भी है दोनों ही टीमों के बल्ले बाज और गेंदबादी दुरूस्त है ऐसे में आज का मुकाबला बड़ा जोड़दार रहने की उमीद है आई पील 2021 मे CSK सबसे ज़्यादा छक्का लगाने वाली टीम है जिसने अब तक 96 चक्के लगाए हैं उनमें अकेले रितूराज गायकवार्ड ने 20 चक्के जड़े हैं वहीं चोके लगाने के अगर बात किया जाए तो गायकवार्ड ही आगे हैं आई पिल 2021 में सबसे आगे हैं उन्होंने अब तक 43 चोके जड़े हैं इन आकड़ों से साफ हो जाता है कि ताकत के मामले में CSK की टीम बेहद ही ज़्यादा सबल दिखाई दे रही है दोस्तों आप क्या कहते हैं आप किस टीम को सपोर्ट करते हैं ज़रूर बताईएगा इस वीडियो में आप लोगों के लिए इतना ही धन्यवाद